साथियों साउसदिया लोग तंत्र में आज का दिवस गवरों में है यह बैभव का दिन है आजहादी के बाद पहली बार हमारी अपनी नई संसद में यह सपत समारो हो रहा है अब तक यह प्रक्रिया पूराने सदन में हुआ करती थी आज के इस महत्पपुन दिवस पर मैं सभी नवनिर्वाचीत संसदों का रुदय से स्वागत करता हूं सबका अभिनंदन करता हूं और सब को अनेक अनेक शुप कामनाय देता हूं संसद का यह गठन भारत के सामान्य मानुवी के संकल्पों की पूर्ति का है नए उमंग नए उत्सा के साथ नई गती नई उचाई प्राप्त करने के लिए यह अत्यन्त महत्पपुन आउसर है स्रेश्ट भारत निर्मान का विक्सिद भारत 2047 तक का लक्ष यह सारे सपने ले करके यह सारे संकल्प ले करके आज अठारवी लोकसभा का प्रारंब हो रहा है विश्वकां सबसे बड़ा चुनाव बहुती शांदार तरीके से बहुती गवरव में तरीके से संपन्ध होना यह हर भारती के लिए गर्व की बात है एक सो चालीस करोर देश वाजशों के लिए गर्व की बात है करीब 65 करोर से जादा मत दाताओं ने मतदान में हिस्सा लिया यह चुनाव इसलिए भी बहुत महत्वपुन बन गया है कि आज़ादी के बाद दूसरी बार किसी सरकार को लगातार तीसरी बार सेवा करने के लिए देश की जनता ने अवसर दिया है और यह अवसर साट साल के बाद आया है यह अपने आप में बहुत बड़ी गवरोपुन घटना है साथियों जब देश की जनता ने तीसरे कायरकाल के लिए भी एक सरकार को पसंद किया है मतलब उसकी नियत पर महर लगाई है उसकी नीतियों पर महर लगाई है जनता जनारदन के प्रति उसके समर्पन भाव को महर लगाई है और मैं इसके लिए देश वास्यों का रदे से आभार व्यक्त करता हूं गत दस वर्ष में जिस परंपरा को हमने प्रस्थावित करने का निरंतर प्रयास किया है क्योंकि हम मानते हैं कि सरकार चलाने के लिए बहुमत होता है लेकिन देश चलाने के लिए सहमती बहुत जरूरी होती है और इसलिए हमारा निरंतर प्रयास रहेगा कि हर किसी की सहमती के साथ हर किसी को साथ लेकर के मा भारती की सेवा करें एक सो चालिस करोर देश वाजों की आशा आकांग्षाओं को परिपूर्ण करें हम सबको साथ लेकर के चलना चाहते हैं सबको साथ लेकर के संविधान की मर्यादाओं का पालन करते हुए मिर्णयों को गती देना चाहते हैं अठारवी लोकसभा में हमारे लिए खुशी की बात है कि युवास सामसदों की संख्या अच्छी है और हम जब अठारा की बात करते हैं तो भारत की परंपराओं को जो जानते हैं भारत की सांस्कृतिक विरासत से जो परिचीद है उनको पता है कि हमारे यहां अठारा अंक का बहुत सात्विक मुल्य है गीता के भी अठारा अध्याय है कर्म करतव्य और करुना का संदेश हमें वहां से मिलता है हमारे हां पुराणों और उपपुराणों की संख्या भी अठारा है अठारा का मुलांक नव है और नव पुर्णता की गारंटी देता है नव पुर्णता का प्रतीक अंक है अठारा वर्ष की आयू में हमारे हां मताधिकार मिलता है अठारवी लोगसभा भारत के अमरितकाल की इस लोगसभा का गठन वो भी एक सुपसंकेत है साथियों आज हम 24 जून को मिल रहे हैं कल 25 जून है जो लोग इस देश के संविधान की गरीमा से समर्पीत है जो लोग भारत की लोकतांत्रीक परमपराओं पे निश्टा रखते हैं उनके लिए 25 जून न भुलने वाला दिवस है कल 25 जून को भारत के लोकतंत्र पर जो काला धब्बा लगा था उसके 50 वर्ष हो रहे हैं भारत की नई पीड़ी इस बात को कभी नहीं भुलेगी कि भारत के सम्विधान को पूरी तरा नकार दिया गया था सम्विधान के लीरे लीरा उड़ा दिये गये थे देश को जेल खाना बना दिया गया था लोक्तंत्र को पूरी तरा दबोच दिया गया था एमर्जंसी के यह 50 साल इस संकल्प के हैं कि हम गवरों के साथ हमारे सम्विधान की रक्षा करते हुए भारत के लोक्तंत्र लोक्तंत्रिक परंपराओं की रक्षा करते हुए देश वासी संकल्प लेंगे कि भारत में फिर कभी कोई ऐसी हिम्मत नहीं करेगा जो 50 साल पहले की गई थी और लोक्तंत्र पर काला धब्बा लगा दिया गया था हम संकल्प करेंगे जिवन तलोक्तंत्र का हम संकल्प करेंगे भारत के समिधान की निर्विस दिशा के अनुसार जन सामान्यकी के सपनों को पूरा करना साथियों देश की जन्ता ने हमें तीसरी बार मोका दिया है यह बहुती महान विजय है बहुती भव्य विजय है और तब हमारा दाईत्व भी तीन गुना बढ़ जाता है और इसलिए मैं आज देश वाचों के विश्वाद दिलाता हूं कि आपने हमें जो तीसरी बार मोका दिया है दो बार सरकार चलाने का अनुभव हमारे साथ जुड़ा है मैं देश वाच्छों का अज विश्वाद दिलाता हूँ कि हमारे तीसरे कारकाल में हम पहले से तीन गुना जादा मेहनत करेंगे हम परणामों को भी तीन गुना लाकर के रहेंगे और इस संकल्प के साथ हम इस नए कारेभाल को देख करके आगे चल दा है मानिया सभी सांसदों से देश को बहुत सी अपेक्षा है मैं सभी सांसदों से आगरे करूंगा कि जनहीत के लिए लोग सेवा के लिए हम इस अवसर का उप्योग करें और हर संभव हम जनहीत में कदम उठाएं देश की जनता विपक्ष से अच्छे कदमों की अपेक्षा रखती है अब तक जो निराशा मिली हैं शायद इस अठारवी लोग सभा में विपक्ष देश के सामान नागरीकों की विपक्ष के नाते उनकी मिखत अपेक्षा करता और है लोग तंत्र की गरिम को बनाए राखने के अपेक्षा करता है मैं आशा करता हूं कि विपक्ष उसमें खर्डा उतरेगा का साथ्यों क्यातित संधन में में सामार्च मानवी के अपेक्षा रहती हैं कि यूजिलस की लोगों कोई अप्रेक्षा नहीं है कि नखरे होते रहे ड्रामा होते रहे डिस्ट्रबंस होता रहे लोग सब्स्ट्रंस चाहते हैं स्लोगन नहीं चाहते हैं देश को एक अच्छे विपक्ष की आवश्यक्ता है जिम्मेबार विपक्ष की आवश्यक्ता है और मुझे पक्का विस्वाद है कि इस अठारवी लोग सभा में हमारे जो सामसद जीत करके आये हैं वो सामान ने मानवी की इन अपेक्षाओं को पूर्ण करने का प्रयास करेंगे साथियों विख्षिद भारत के हमारे संकल्प को पूरा करने के लिए हम सबका दाईत्व है हम मिल करके उस दाईत्व को निभाएंगे जनता का विश्वास हम और मजबूत करेंगे पचीश करोण नागरिकों का गरीबी से भार निकलना एक नया विश्वास पैदा करता है कि हम भारत को गरीबी से मुक्त करने में बहुत जल्द सभलता प्राप्त कर सकते हैं और ये मानवजात की बहुत बड़ी सेवा होगी हमारे देश के लोग एक सो चलीस करोण नागरिकों करने में कोई कमी नहीं रखते हैं हम उनको जादा से जादा आउसर जुटाएं इसी एक कलपना और हमारा ये सदन वो एक संकल्प का सदन बने हमारी अठारवी लोग सभाव संकल्पों से भरी हुई हो ताकि सामान ने मानवी के सप्न साकार हो साथियों मैं फिर एक बार विशेश करके नए सांसदों को बहुत-बहुत बधाई देता हूं सभी सांसदों का अभिनंदन करता हूं और अनेक अनेक अपिक्षाओं के साथ आईए हम सब मिल करके देश की जनता ने जो नया दाईत्व दिया है उसको बखुबी निभाएं समर्पन भाव से निभाएं बहुत-बहुत धन्यवाद साथियों करता हूं